नमस्कार निया, सलूट करेंगे, कौकि जिस नौकरी की तुम तयारी कर रहे हैं, उसमें तुम्हें जिन्दगी भर सलूट करना है, अपने अधिकारियों को, आलत बिरोजगारी की यह है कि हर एक PhD करने से ले करके लोग कहीं भी नौकरी का पता चलता है, इतनी भगदर मज ज नहीं दे पारे, जिससे कि वो उसमें फिट बैठ सकें, और जो काम करने लाइक हैं, उस काम को कर सकें, यही हल आपने देखा कि अभी फरवरी में, यूपी कॉंस्टेवल का एकजाम हुआ, 48 लाक लोगों ने फॉर्म भरा, बहुत बड़ा नंबर होता है, 48 लाक, और उसके बात कहा कि नहीं, पेपर लीक कुछ नहीं हुआ है, क्योंकि यहां कोई एकजाम बिना लीक और बिना अनफेरनेस के होता ही नहीं है, जब बहुत प्रेशर बनाया गया, तमाम टीचर और विद्धारतियों ने अंदोलन किये, तो बाबा को लगा कि अब तो गड़बड हो यह चुनाब भी है, जून में दिक्कत हो जाएगी, तो वो एकजाम कैंसिल कर दिया गया, और बताया नहीं किया कि एकजाम कब होगा, यानि एक एकजाम अगर कैंसिल हो जाए, जो सरकार की नाकामी को दिखाता है, तो उसके बास सरकार को तुरंत एक नोटिच जारी करना चाहिए, कि हम ये एकजाम 15 दिन के बीतर करा लेंगे, जहां सरकार एक तरफ ये कहते हैं कि हम तो कोचिंग खत्म करना चाहते हैं, मुझे लगता है कि सरकार कोचिंग को बढ़ावा देना चाहती है, बच्चे ने कोचिंग ली थी, चीज दी थी कहीं ना कहीं, लेकिन क्या होगा, और इसी दौर में इन्होंने मार्च, अप्रेल, मई, जून, सब निकाल दिये, चुनाब भी हो गई, कंगना भी सांसत बन गई, अम्मानी की लड़की की साधी भी निबट गई, लेकिन एकजाम का नमबर नहीं आया, अब जब सब कामों से फिरी हुई सरकार, तो उ अब ये एकजाम सरकार की जब नीन खुली है, तो वो करा रही है, 23, 24, 25 अगस्त, और 30 अगस्त को ये एकजाम होगा, तो जो बच्चे ऐसे थे जो पहले नहीं दे पाए थे, या पहले उनकी तैयारी नहीं कर पाए थे, तो वो अभी भी तैयारी कर सकते हैं, लगवग एक म बैच था इसको पूरा इडिट करा करके इडिट मतलब सारी बातें हटवा दिन जितनी भी बातें टीचर क्लास में बोलता है सिर्फ content content कम से कम घंटे का एक course बनाया है आप इस course से एक महिने में तैयारी तो मैं नहीं कहूंगा उतनी अच्छी कर पाऊगे लेकिन हाँ यह है कि रिवीजन पूरा कर सकते हो तो आप रिवीजन कर सकते हो इस बैच में और बहुत मामूली सी इस बैच की फीस रखी और सिर्फ भी आपको लगता ही कि आपके पास उतने भी पैसे नहीं है तो आप हमारे 991-51-22-30 नंबर पे 99715122-30 पे कॉल करके बता सकते हो ताकि आपकी फीस कम होज़े वैसे हम कोशिश कर रहे हैं कि हम फीस बिलकुली कम कर दे हम ऐसा भी कर लेते हैं कि इतने सारे बच्चे जब कॉल करेंगे तो हमारे लिए भी मुश्किल होगी इसलिए हमने हैल्फ 50 कोड भी दे दिया हैल्फ 50 जो कि आपकी फीस अल्रेडी कम हो जाएगी ठीक है खत्म सी हो जाएगी फिर भी अगर ऐसा लगे तो कॉल मेसेज करके मदद मांग लेना और एक महीना अच्छे से तयारी कर लो पहले कॉंश्टेवल बन जाओ जब कॉंश्टेवल बनोगे तो तुमारे उपर जब सब इस्पेक्टर होगा है एड कॉंश्टेवल होगा उसको सुलूट मानना पड़ेगा तो तुमारे अंदर के जजवात जागेंगे कि मैं इतना पड़ा लेका होकर भी वहां क्यों नह जाओगे सब इस्पेक्टर बनके और तब तुम्हें पता चलेगा कि इस्पेक्टर को सलूट मानना है तो तुम्हें लगेगा कि मैं बहुत लेट हो गया अब तक तो मेरा भी प्रमोशन होके इस्पेक्टर बन गया होता इस्पेक्टर बन जाओगे तो लगेगा कि आरे सीप को सुलूट मानना है क्यों ना मैं UPSC के तियारी कर लूँ तो यह तो मलाल जिंदगी बर रहेंगे लेकिन कम से कम एक नौकरी से सुरूरात कर लेते हैं जिससे की परवार की कुछ स्थिती बदल पाए तो तयारी कर लो अच्छे से कोई भी मदद चाहिए कोई भी हेल्प चाहिए तो हमैं याद कर लिया करोव हमें मेल कर लिया करो मैसेज कर लिया करो कॉल कर लिया करो बाकी बाकी best of luck अच्छे से पेपर देखे आओ 60,000 वेकेंसी हैं मुझे लगता है कि कॉंश्टेवल तो तुम बनी जाओगे अगर थोड़ी बहुत भी महनत तुमने कर ली तो ठीक है चलो ख्याल रखना खुश रहना धन्यबाद टेक केर बाई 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 अगिन best of luck